तो स्वागत है आप सभी का Gyapan Academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। और जैसा कि आप लोगों का क्लास ट्वेल्थ के उर्दू का चैप्टर वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का सीरीज चल रहा है, उसी का ये फोर्थ वीडियो है, चौथा वीडियो, जिसमें हम लोग चौथे चैप्टर के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को करने वाले हैं। पार्ट थर्ड तक के वीडियो में तीसरे चैप्टर तक के सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को हम लोग कंप्लीट कर लिए थे। अब बात आती है चौथे चैप्टर की, तो जितना भी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन चैप्टर नंबर फोर से बन सकता था उन सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को मैं तैयार की हूँ, जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट करने वाले हैं। ठीक, तो आप लोग को क्या करना है, मेरे उन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन का आंसर देने से पहले आप लोग को खुद अपने हिसाब से आंसर देना है, फिर मेरे आंसर से मिलाना है और लास्ट में आप लोग को अपना स्कोर हमें कमेंट में बताना है कि आप लोग कितना ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सही कर पाए हैं। ठीक, तो चलिए हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखिएगा, समझते चलिएगा और उसी के साथ याद करते चलना है। ठीक, तो चलिए।
हाँ, तो यहाँ से आप लोगों का सवाल स्टार्ट हो रहा है। और देखिए जो सबसे पहला सवाल है वो ये है कि इंशाइया किसकी सिन्फ है। यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि इंशाइया जो है ना वो किसकी कैटेगरी है। ऑप्शन ए में है शेरी, बी में है नसरी, सी में है अफसानवी और डी में है कोई नहीं। तो इंशाइया जो है ना, मैं आप लोग को बता दूँ, वो नस्र की एक कैटेगरी है, याद रखिएगा। नस्र किसे कहते हैं मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ। जो आम बोलचाल की तरह लिखा जाए, जिस तरह हम लोग बातचीत करते हैं आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है। जैसे कि मान लीजिए अफसाना हो गया, कहानी, मजमून हो गया, निबंध या फिर दास्तान, ये आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है, जिस तरह हम लोग नॉर्मली बातचीत करते हैं, तो उसको नस्र की कैटेगरी के अंदर रख दिया जाता है। तो इंशाइया भी जो है ना वो भी आम बोलचाल ही की तरह लिखा जाता है, इसीलिए इंशाइया क्या है, नस्र की एक कैटेगरी है, याद रखिएगा। और शेरी सिन्फ उसे कहते हैं जिसमें शेर और शायरी के अंदाज में लिखा जाए, जैसे कि नज़्म हो गया, कविता और गज़ल हो गया, मरसिया हो गया, ये सब क्या है, ये शेर और शायरी के अंदाज़ में लिखा जाता है। तो उन सभी को आप शेरी सिन्फ के अंतर्गत रख देंगे, लेकिन जो आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है उसको नसरी सिन्फ के अंतर्गत रख दिया जाता है। तो इंशाइया आम बोलचाल की तरह लिखा जाता है, इसलिए इसको नसरी सिन्फ के अंतर्गत रख दिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। दूसरा सवाल है कि इंशाइया क्या है, मजमून के मजमून निगार कौन है। ये जो आप लोगों का चैप्टर बुक में दिया गया है इंशाइया क्या है, ये क्या है, एक मजमून है, निबंध है, जो कि इंशाइया पर लिखा गया है और बताया गया है कि इंशाइया क्या है। तो इस मजमून के इंशाइया क्या है, इस मजमून, इस चैप्टर के राइटर कौन है, मजमून निगार कौन है, आप लोगों को यही बताना है। ऑप्शन ए में है सैयद सुलेमान नदवी, बी में है सआदत हसन मंटू, सी में है वज़ीर आगा और डी में है अहमद जमाल पाशा। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी, वज़ीर आगा। इंशाइया क्या है, मजमून के मजमून निगार है, राइटर है वज़ीर आगा। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। तीसरा सवाल है, इंशाइया को दूसरी असनाफ़ अदब से कौन मुमय्यज़ करता है। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इंशाइया को दूसरी कैटेगरी से कौन सी ऐसी चीज़ है जो कि अलग करती है, मुमय्यज़ करती है। ऑप्शन ए में है ताज़गी, बी में है तंज़ व मज़ाह, सी में है गैर रस्मी तरीक़ेकार और डी में है सादगी। ये भी मैं आप लोगों को ऑलरेडी बता चुकी हूँ और मतलब इम्पॉर्टेंट समझते हुए आप लोगों को बताई थी जब मैं आप लोगों को चैप्टर पढ़ा रही थी तब, कि ये याद रखना है आप लोगों को, हो सकता है ऑब्जेक्टिव में पूछ दे। और देखिए यहाँ पर क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव में उठा भी लिया गया है।
तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, गैर रस्मी तरीक़ाकार जो है ना वो इंशाइया को दूसरी कैटेगरी से अलग करती है। यहाँ तक कि ऐसे मजमून से भी, कहानी से भी, यहाँ तक कि दास्तान से भी ये अलग हटकर है इंशाइया। इसका लिखने का तरीका अलग ही है, गैर रस्मी तरीक़ाकार ही इंशाइया को दूसरे असनाफ़ अदब से मुमय्यज़ करती है। ठीक, आगे बढ़िए, वज़ीर आगा का ताल्लुक़ किस अदबी असनाफ़ से नहीं है? यहाँ पर आप लोग को बताना है कि वज़ीर आगा का ताल्लुक़ जो है ना कौन से अदब के असनाफ़ यानी कि कैटेगरी से नहीं है। तो ऑप्शन ए में है दास्तान, बी में है तनकीद, सी में है इंशाइया और डी में है नज़्म। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए दास्तान। वज़ीर आगा का ताल्लुक़ तनकीद से है, तनकीद भी लिखा करते थे वज़ीर आगा, इंशाइया भी लिखा करते थे, नज़्म भी लिखा करते थे, लेकिन वज़ीर आगा दास्तान नहीं लिखते थे। ठीक, तो ऑप्शन नंबर ए हो गया आप लोगों का सही जवाब। चलिए सवाल नंबर पाँच है कि इंशाइया की इम्तियाज़ी सूरत किसकी रहीन मिन्नत है? ऑप्शन ए में है तंज़ व मज़ाह, बी में है खुशगवार ताज़गी, सी में है जिद्दत तराज़ी और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी खुशगवार ताज़गी। इंशाइया की इम्तियाज़ी सूरत जो है वो खुशगवार ताज़गी के रहीन मिन्नत है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है कि इंशाइया को दौरान तख्लीक कैसी आज़ादी मयस्सर होती है? इंशाइया को मतलब इंशाइया जब लिखा जाता है तो लिखने के दौरान जो लिखने वाला है उसको कैसी आज़ादी मिली रहती है, यही आप लोग को बताना है। तो देखिए ऑप्शन ए में है उन्वान, बी में है जिद्दत तराज़ी, सी में है ताज़गी और डी में है तंज़ व मज़ाह। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी तंज़ व मज़ाह। जो इंशाइया निगार होता है, इंशाइया लिखने वाला, उसको ये आज़ादी रहती है कि वो तंज़ व मज़ाह करे, यानी कि कमेंट करे, जिस भी टॉपिक के बारे में लिख रहा है उस टॉपिक पर कमेंट करे, हंसी मजाक करे, ये उसके पास आज़ादी रहती है। ठीक, आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सेवन है कि वह मरकज़ी नुक्ता क्या है जिस पर इंशाइया निगार हर बार ज़रूर लौटता है। वह मरकज़ी नुक्ता यानी कि वो पॉइंट क्या है जिस पर इंशाइया लिखने वाला जो है ना वो हर बार ज़रूर लौटता है, मतलब उसको लौटना ही है उस पॉइंट पर, वो पॉइंट कौन सा है? ऑप्शन ए में है सादगी, बी में है तंज़ व मज़ाह, सी में है उन्वान और डी में है जिद्दत तराज़ी। ये मैं आप लोग को ऑलरेडी बता चुकी हूँ, अगर आप लोग चैप्टर पढ़े हैं ना तो ये आप लोग को हर एक चीज़ समझ में आएगा, ठीक, क्योंकि ये सारा चीज़ इंपॉर्टेंट समझते हुए आप लोगों को मैं बताई थी। तो इसका जो सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी उन्वान। जो टाइटल होता है, जिस टॉपिक पर इंशाइया निगार इंशाइया लिखता है उस टॉपिक के बारे में जब वो लिखना शुरू करता है तो उस टॉपिक को छोड़कर वो जहाँ जाना चाहता है जा सकता है। मान लीजिए अगर इंशाइया निगार है आम के पेड़ के बारे में लिख रहा है, उन्वान है आम का पेड़, वो इंशाइया निगार जो है ना आम के पेड़ के बारे में इंशाइया लिख रहे हैं और लिखते लिखते वो इंशाइया निगार आम के पेड़ के टॉपिक को छोड़कर दूसरे टॉपिक पर भी जा सकता है, दूसरी चीज़ के बारे में भी बात कर सकता है, जैसे कि वो नीम के पेड़ के बारे में भी बात कर सकता है, यहाँ तक कि घर के बारे में, कुत्ते, बिल्ली, भैंस, गाय, किसी भी टॉपिक के बारे में बात कर सकता है, दूसरी चीज़ के बारे में भी बात कर सकता है, लेकिन अंत में उस इंशाइया निगार को वापस उसी उन्वान पर लौटना पड़ता है, यानी कि उसी टॉपिक पर लौटना पड़ता है जिस टॉपिक के बारे में वो लिख रहा था। यानी कि जहाँ चाहे वो जा सकता है, जिस भी टॉपिक के बारे में बात करना चाहे वो कर सकता है, लेकिन वापस उसे आम के पेड़ के टॉपिक पर ही लौटना पड़ेगा, ठीक है। यानी कि लास्ट में आकर उसको एंड करना पड़ेगा आम के पेड़ के बारे में ही, मतलब उन्वान पर आकर ख़त्म करना है, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है कि वही उन्वान जो है ना एक ऐसा पॉइंट है, एक ऐसा मरकज़ी नुक्ता है जहाँ पर इंशाइया निगार जो है ना हर बार लौटता है, चाहे कहीं पर भी वो चले जाए, किसी भी दूसरे चीज़ के बारे में बात कर ले, किसी दूसरे टॉपिक के बारे में बात कर ले, लेकिन वापस लौट कर वो उन्वान पर ही आएगा, टाइटल पर ही आएगा जिस टॉपिक के बारे में वो लिख रहा है, ठीक। चलिए आगे बढ़ते हैं। I think आप लोग को समझ में आया होगा और ये आप लोगों को और बेहतर तरीके से समझ में आ जाएगा जब आप लोग चैप्टर पढ़े हैं तो, ठीक है। तो नहीं पढ़े हैं तो फटाफट आप लोग पढ़ ही लीजिएगा ताकि हर एक चीज़ समझ में आ जाए। चलिए क्वेश्चन नंबर एट है कि दर्ज ज़ैल में वज़ीर आगा की लिखी हुई मजमून नहीं है। यहाँ पर आप लोग को बताना है कि दर्ज ज़ैल में कौन सी ऐसी मजमून है जो कि वज़ीर आगा द्वारा नहीं लिखी गई है। देखिए ऑप्शन ए में है नए तनाज़िर, बी में है मानी और तनाज़िर, सी में है सनम आशना और डी में है तनकीद और एहतसाब। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी सनम आशना। ये जो है ना वज़ीर आगा द्वारा लिखा हुआ नहीं है, ठीक। तो option number C is your right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है कि दर्ज ज़ैल में कौन वज़ीर आगा की लिखी हुई मजमून नहीं है। अब यहाँ पर आप लोगों को बताना है कि यहाँ पर दर्ज ज़ैल में यानी कि चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है, कौन सा ऐसा मजमून है जो कि वज़ीर आगा द्वारा लिखा गया है। बहुत ज़्यादा सिंपल है। ऑप्शन ए में देखिए हिजरत, बी में इंशाइया क्या है, सी में इब्राहिम सक़ा और डी में कोई नहीं। तो इसका आप, तो आप लोगों का आंसर मालूम ही होगा, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा आप लोगों का सही जवाब। इंशाइया क्या है, ये जो मजमून है ये वज़ीर आगा द्वारा लिखा गया है, तो ये हो गया आप लोगों का सही जवाब। आगे बढ़ते हैं। दस नंबर सवाल है कि वज़ीर आगा नहीं थे, क्या नहीं थे? तो देखिए ऑप्शन ए में है नक्काद, बी में है अफसाना निगार, सी में है शायर और डी में है इंशाइया निगार। तो बताइए वज़ीर आगा इन चारों ऑप्शन में से क्या नहीं थे? तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी अफसाना निगार। वज़ीर आगा जो है ना वो अफसाना निगार नहीं थे, बाकी वो वज़ीर आगा नक्काद भी थे, शायर भी थे और इंशाइया निगार भी थे, ठीक है। तो option number B is your right answer. चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर इलेवन है कि वज़ीर आगा की पैदाइश कब हुई? ऑप्शन ए में है उन्नीस सौ दस, बी में है उन्नीस सौ बाईस और सी में है उन्नीस सौ पचपन, डी में है उन्नीस सौ पैंसठ। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ बाईस। चलिए वज़ीर आगा की पैदाइश कहाँ हुई? ऑप्शन ए में है पाकिस्तान के सरगोधा में, बी में है फैज़ाबाद के वज़ीर कोट में, सी में है पंजाब के मरदुम खेज़ बस्ती में और डी में इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए पाकिस्तान के सरगोधा में। बहुत ज़्यादा आसान सवाल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टीन है कि वज़ीर आगा की लिखी हुई किताब नहीं है। आप लोगों को बताना है कि इन चार ऑप्शन में से कौन सा ऑप्शन जो है ना वज़ीर आगा द्वारा लिखा हुआ किताब नहीं है, ये आप लोगों को बताना है। ऑप्शन ए में है नज़्म जदीद की करवटें, बी में है तख्लीकी, सी में है उर्दू अदब में तंज़ व मज़ा और डी में है अरबों की जहाज़ रानी। तो इसका सही जवाब वही होगा आप लोग जो सोच रहे हैं, ऑप्शन नंबर डी अरबों की जहाज़ रानी जो है ना वज़ीर आगा का लिखा हुआ किताब नहीं है। बाकी नज़्म जदीद की करवटें ये भी वज़ीर आगा लिखे हैं, तख्लीकी ये भी वज़ीर आगा द्वारा लिखा गया है और उर्दू अदब में तंज़ व मज़ा ये भी वज़ीर आगा लिखे हैं, बट ये नहीं लिखे हैं अरबों की जहाज़ रानी। तो ये हो गया आप ऑप्शन नंबर डी जो है ना सही जवाब। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए क्वेश्चन नंबर फोर्टीन है कि दर्ज ज़ैल में कौन वज़ीर आगा की नज़्म है। अब यहाँ पर आप लोग को बताना है कि इन चारों ऑप्शन में से कौन सा ऐसा ऑप्शन है जिसमें वज़ीर आगा की लिखी हुई नज़्म है। ठीक, तो देखिए ऑप्शन ए में है नए तनाज़िर, बी में है लफ्ज़ों की छा लफ्ज़ों का छागल, सी में है आधी सदी के बाद और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, आधी सदी के बाद। ये वज़ीर आगा का लिखा हुआ नज़्म यानी कि कविता है जो कि बहुत ज़्यादा तवील है। ठीक है, अब देखिए लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन कि दर्ज ज़ैल में कौन वज़ीर आगा का इंशाइया के मजमुआ है, इंशाइया का किताब कौन सा है। तो देखिए ऑप्शन ए में है चोरी से यारी तक, बी में है दूसरा किनारा, सी में है दोनों, ए और बी दोनों और डी में है कोई नहीं। तो इसका सही जवाब हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी दोनों, यानी कि चोरी से यारी तक ये भी एक किताब है इंशाइया का और दूसरा किराना किनारा ये भी इंशाइया का किताब है जिसको वज़ीर आगा ने लिखा है। तो ये दोनों किताब जो है ना इंशाइया का किताब है जिसको वज़ीर आगा ने लिखा है, इसीलिए ऑप्शन नंबर सी हो गया आप लोग का सही जवाब।
तो ये था चैप्टर नंबर फोर का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जिसको आज के इस वीडियो में हम लोग कंप्लीट किए। कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं और इसी तरह आप लोग का ये सीरीज़ चलता रहेगा। सारे चैप्टर का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन मैं आप लोग को कंप्लीट कराऊंगी। बस आप लोग को टेंशन नहीं लेना है, घबराना नहीं है, ठीक है। बस आप लोग को वेट करना है धैर्य रख कर, ठीक। जब भी वीडियो अपलोड हो आप लोग फटाफट उसको देख ले और सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पर कमांड कर ले, घबराना नहीं है, टेंशन तो एक परसेंट भी नहीं लेना है। मैं आप लोग का सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कंप्लीट कराऊंगी, ठीक। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किए हैं तो फटाफट वीडियो को लाइक कर दे और चारों तरफ शेयर कर दे, अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा शेयर करें। और हाँ, अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। फटाफट अगर आप लोग मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं ना तो मेरे वीडियो के नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब का बटन आप लोग को दिख रहा होगा, उसको फटाफट सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन यानी कि घंटे को दबाकर ऑल का ऑप्शन क्लिक कर लेना है। उससे होगा ये कि मेरी रोज़ आने वाली ऑल वीडियो का ऑल नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचेगा, ठीक। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।